Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 29 जुलाई से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। यह आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। जिंदगी में हार तब नहीं होती जब आप हारते हैं, हार तो तब होती है जब आप हार मान लेते हैं। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Where will Prime Minister Narendra Modi launch India's first international bullion exchange? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज शुभारंभ कहाँ करेंगे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये गुजरात के अंदर करने वाले हैं। 20 का करेक्ट आंसर है। डिटेल से हम बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 29 जुलाई को Gujarat international finance tech city GIFT City में देश के पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज की शुरुआत करेंगे। वे इस दौरान अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के मुख्यालय भवन की आधारशिला भी रखेंगे। आईएफएससी की तरफ से जारी बयान के अनुसार प्रधानमंत्री मोदी देश के पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज का शुभारंभ करेंगे। आईएफएससीए वित्तीय उत्पादों, वित्तीय सेवाओं और वित्तीय संस्थानों के निर्माण और पर्यवेक्षण के लिए भारत के अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्रों में केंद्रीकृत नियामक निकाय ये है। टॉप 5 इंडियाज फर्स्ट को हम रिवाइज करें। Which has become India's first tourist train connecting India and Nepal on the Ramayana circuit? तो ये जो है ये है Bharat Gaurav tourist train. Where will India's first dark sky reserve be built? तो ये जो है बनने जा रहा है लद्दाख के अंदर। Which has become the first state in India to start Balika Panchayat? तो ये गुजरात के अंदर बना है। Which has become the first metro city in India to get biodiversity register? तो ये है Kolkata, West Bengal. Where has International Olympic Committee started India's first Olympic value education program? तो ये है ओडिशा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, which country will host the thirtieth ICC women's one day international world cup 2025? तेरहवें आईसीसी महिला एक दिवसीय विश्व कप 2025 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जो है ये भारत करने वाला है, इंडिया करने वाला है। 20 का करेक्ट आंसर है। भारत साल 2025 में होने जा रहे महिला एक दिवसीय विश्व कप की मेजबानी ये करेगा और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने इसका अनाउंसमेंट कर दिया है। और भारत में इससे पहले 2013 में जो विमेंस वर्ल्ड कप है ये हुआ था। भारत 2025 में 50 ओवर के जो विमेंस वर्ल्ड कप है इसकी मेजबानी करेगा। भारत ने बर्मिंघम में जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल है इसकी बैठक में जो है सफलतापूर्वक बोली लगाई और बैठक में 5 साल का जो भविष्य दौरा है ये तय किया गया। महिलाओं का टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में बांग्लादेश और 2026 में इंग्लैंड के अंदर होगा। पहली महिला टी ट्वेंटी चैंपियनशिप 2027 में श्रीलंका में होगी। महिला टी ट्वेंटी आई क्रिकेट की इस साल बर्मिंघम में राष्ट्रमंडल खेलों में शुरुआत हो रही है, जिसमें शीर्ष 8 टीमें स्वर्ण पदक के लिए मुकाबले में उतर रही है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, Which state has launched an app-based smart e-beat system for real-time monitoring of police presence and patrolling? Police की उपस्थिति और गश्त की रियल टाइम निगरानी के लिए ऐप आधारित स्मार्ट ई बीट प्रणाली किस राज्य के अंदर शुरू हुई है? तो यह हरियाणा के अंदर शुरू हुई है। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। हरियाणा के जो मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर, इन्होंने गुरुग्राम में पुलिस की उपस्थिति और गश्त की रियल टाइम निगरानी के लिए एक ऐप आधारित स्मार्ट ई बीट जो सिस्टम है ये स्टार्ट किया है। और इस सिस्टम को फ्यूचर के अंदर जो इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम है इससे जोड़ा जाएगा ताकि डायल 112 पर मिलने वाली कॉल पर ईआरवी के अलावा ये राइडर भी मदद के लिए पहुँच सके। हरियाणा की हम बात करें तो इसकी कैपिटल है चंडीगढ़, चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय, चीफ जस्टिस है Ravishankar Jha. Folk dance of Haryana state तो यह है Phag dance, song dance, Chahati dance, Koriya dance, Dhamal dance, Dap dance, Ghoomar dance और जो झूमर डांस है ये यहाँ के फोक डांसेस है। फाइव नेबरिंग स्टेट की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड इसके नेबरिंग स्टेट है। नेशनल पार्क ऑफ हरियाणा तो ये है कालेसर नेशनल पार्क और जो सुल्तानपुर नेशनल पार्क है ये यहाँ पे सिचुएटेड है। फोर नंबर क्वेश्चन है, which international airport has topped the list of top 20 Busiest airport in the world top twenty व्यस्ततम एयरपोर्ट की सूची में कौन सा जो एयरपोर्ट है ये टॉप पे रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, तो ये रहा है हर्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जॉर्जिया का, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल वर्ल्ड ने अपना जो वार्षिक world airport traffic data set प्रकाशित किया है और 2021 के लिए वैश्विक हवाई यातायात रैंकिंग की जारी की गई है। और हर्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये जो है इस रैंकिंग के अंदर जो टॉप पर ये वापस आ गया है और इसके बाद में है डलास फोर्थ वर्थ और डेनवर है। विश्व हवाई अड्डा यातायात डेटा सेट जो उद्योग है ये सबसे व्यापक हवाई अड्डा सांख्यिकी डेटा सेट है, जिसमें 180 से ज़्यादा देशों और क्षेत्रों में 2600 से अधिक हवाई अड्डों के लिए हवाई अड्डा यातायात की विशेषता है। ये तीन क्षेत्रों में दुनिया के हवाई अड्डों पर हवाई परिवहन की मांग के बारे में नजरिया ये पेश करता है और इसमें खास तौर पर जो यात्री है ये एयर कार्गो और विमान की आवाजाही पर अध्ययन किया जाता है। 2021 में दुनिया के हवाई अड्डों में 4.6 बिलियन यात्रियों को समायोजित किया गया, जो 2020 से 28.3 परसेंट की वृद्धि या 2019 के परिणामों की तुलना में उन उनचास पॉइंट पाँच परसेंट की गिरावट की तरफ इशारा कर रहा है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, Who has become the new title sponsor of Board of Control for Cricket in India replacing Paytm? Paytm की जगह भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का नया जो टाइटल स्पॉन्सर है ये कौन बन गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गया है मास्टर कार्ड। डी इसका करेक्ट आंसर है। भारतीय क्रिकेट टीम की घरेलू स्पर्धाओं की title sponsor fintech company Paytm ने पेटीएम इसे छोड़ने का फैसला किया है और भारतीय टीम का नया स्पॉन्सर पेटीएम की जगह मास्टर कार्ड को बना दिया गया है। टीम इंडिया अब भारत में घरेलू और जो इंटरनेशनल जो भी सीरीज खेलेगी तो उसकी जो स्पॉन्सरशिप है ये मास्टर कार्ड का ऐड होगा। हालाँकि पेटीएम की बीसीसीआई के साथ डील खत्म नहीं हुई थी और पेटीएम ने समय से पहले ही ये डील खत्म कर दी है। बीसीसीआई की हम बात करें, board of control for cricket in India, और इंडिया के अंदर जितने भी मैचेस होते हैं, क्रिकेट मैच होते हैं, इसको ये रेगुलेट करता है। इसकी स्थापना 1928 के अंदर हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है। प्रेसिडेंट है Sourav Ganguly, men's cricket team coach है राहुल द्रविड़ और वुमेन्स क्रिकेट टीम कोच है Ramesh Pawar. Ethics officer and ombudsman जो है यह है विनीत सारन। सेक्रेटरी है जय शाह। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, how many Indian site have been recognised as Wetlands of international importance under the Ramsar treaty. Ramsar संधि के तहत कितने भारतीय स्थलों को अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जो आर्द्र भूमि है, इसके रूप में मान्यता दी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा जो पाँच नए जो रामसर साइट है, ये बने हैं, ए इसका करेक्ट आंसर है। भारत ने जो अंतर्राष्ट्रीय महत्व के पाँच नए जो आर्द्र भूमि स्थल है, रामसर साइट है, ये नॉमिनेट किए हैं, जिसमें तमिलनाडु में तीन जो है आर्द्र भूमि स्थल है, जिसके अंदर है करीकिली पक्षी अभ्यारण्य, पल्लीकरनई मार्श रिजर्व फॉरेस्ट और है पिचवरम मैंग्रोव। मिजोरम के अंदर एक है पाला आर्द्रभूमि और मध्य प्रदेश में एक है आर्द्रभूमि स्थल जिसका नाम है शाक्य सागर। इस प्रकार देश में रामसर स्थलों की जो कुल संख्या है ये हो गई है उनचास, फोर्टी नाइन से जो बढ़कर ये फिफ्टी फोर हो गई है। पाँच नए आर्द्रभूमि स्थल के बारे में हम डिटेल से बात करें तो फर्स्ट की बात करें तो ये है करीकिल्ली पक्षी अभ्यारण्य जो है कांचीपुरम जिले में स्थित है और इस अभ्यारण्य में सौ से ज्यादा पक्षियों की जो प्रजातियाँ हैं ये पाई जाती है। और इसके बाद में सेकंड नंबर पे है पल्लीकरनई मार्श रिजर्व फॉरेस्ट और ये चेन्नई में एक मीठे पानी का मार्श है जो बंगाल की खाड़ी के नीचे स्थित है। फिर थर्ड नंबर पे है पिचवरम मैंग्रोव और ये भारत के सबसे बड़े मैंग्रोव वनों के अंदर ये आता है जो लगभग 180 प्रजातियों का घर है। फोर्थ नंबर पे है पाला आर्द्रभूमि और ये एक प्राकृतिक झील है। पाला या पालक झील मिजोरम के सियाहा जिले के फूरा गांव के अंदर ये स्थित है। फिर फिफ्थ नंबर पे आती है शाक्य सागर। शिवपुरी में शाक्य सागर झील एक प्रमुख पर्यटक आकर्षक है। रामसर साइट क्या होती है? एक आर्द्रभूमि स्थल होता है जिसे रामसर कन्वेंशन के तहत जो है अंतर्राष्ट्रीय महत्व के लिए नामित किया गया है। रामसर नाम जो है ये ईरान के रामसर शहर से आया है जहां इस संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। आर्द्रभूमि पर कन्वेंशन को रामसर कन्वेंशन के रूप में जाना जाता है और ये यूनेस्को के द्वारा 1971 के अंदर स्थापित एक अंतर सरकारी पर्यावरण संधि ये है और ये 1975 के अंदर लागू हुई थी। Top five questions related to Ramsar list की हम बात करें, India sign the Ramsar agreement in which year? तो ये जो हुआ था एग्रीमेंट ये उन्नीस सौ बयासी के अंदर हुआ था। Which is the first Ramsar site in India? तो यह है चिल्का लेक जो ओडिशा के अंदर है और इसके बाद में है कियोलाडियो नेशनल पार्क जो राजस्थान के अंदर है। Present India how many Ramsar site are there in? तो ये हो गई है अब 59, पहले थी 49 और 5 और ऐड हो गई है तो अब हो गई है 54। The country with the largest number of Ramsar site, तो ये है यूनाइटेड किंगडम के अंदर। Which is the smallest Ramsar site in India? तो ये है रेणुका लेक, हिमाचल प्रदेश के अंदर ये स्थित है।
सेवन नंबर क्वेश्चन है, Who has started the Create for India campaign to encourage the Indian team in the Commonwealth Games 2022 to be held in Birmingham, England? England के बर्मिंघम में होने वाले राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारतीय टीम का जो उत्साह है ये बढ़ाने के लिए क्रिएट फॉर इंडिया अभियान को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा ये जो कैंपेन है ये शुरू किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इन्होंने क्रिएट फॉर इंडिया जो कैंपेन है इसके साथ में टीम इंडिया का जो उत्साह है ये बढ़ाने के लिए एक नई पहल की स्टार्टिंग की है। बर्मिंघम में 28 जुलाई से शुरू होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों में 16 विषयों में 215 जो सदस्यीय भारतीय एथलीट है ये दल भाग लेने के लिए पूरी तरह से ये तैयार है। सी डब्ल्यू जी 2022 का जो आदर्श वर्ड है, कॉमनवेल्थ गेम्स का जो मोटो है, इसकी हम बात करें तो ये है गेम्स फॉर एवरीवन। और इस खेल का जो आयोजन है ये 28 जुलाई 2022 से 8 अगस्त 2022 तक होने वाला है। भारतीय खेल प्राधिकरण की बात करें तो ये भारत के युवा जो कार्यक्रम और जो खेल मंत्रालय है इसका बहुत ही महत्वपूर्ण ये हिस्सा है और अपनी खेल प्रोत्साहन योजनाओं के माध्यम से भारतीय खेल प्राधिकरण युवाओं के अंदर प्रतिभा उत्पन्न करने का ये काम करता है। एस ए आई का फुल फॉर्म होता है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और इसकी जो स्थापना है ये 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी के अंदर हुई थी और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है। एट नंबर क्वेश्चन है, Who has been honoured by the US India Strategic Partnership Forum for strengthening ties between India and the US? Bharat का अमेरिका के बीच संबंधों को मजबूत करने के लिए US India strategic partnership forum के द्वारा किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को इसके अंदर सम्मानित किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। फॉर्मर इंडियन आर्मी चीफ ये थे। डिटेल से बात करें तो जो पूर्व भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को भारत और अमेरिका के बीच संबंधों को मजबूत करने में उनकी भूमिका के लिए US India strategic partnership forum के द्वारा इन्हें सम्मानित किया गया है। नरवणे के साथ साथ अमेरिका के पूर्व रक्षा महासचिव जिम मैटिस को भी लोक सेवा पुरस्कार से नवाजा गया है। यूएसआईएसपीएफ ने उन व्यक्तियों को वैश्विक नेतृत्व और सार्वजनिक सेवा पुरस्कार प्रदान किए हैं जिन्होंने अमेरिका और भारत के बीच संबंधों को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। टॉप फाइव अवार्ड्स को हम रिवाइज करें एबल प्राइज 2022 मिला है डेनिस पार्नेल सुलेविन को, जो साहित्य अकेडमी अवार्ड है 2021 का, ये चंद्रभान ख्याल को दिया गया है। रामानुजन अवार्ड 2022 है, ये नीना गुप्ता को मिला है। नेताजी अवार्ड 2022 शिंजो आबे को मिला है। जेनेसिस प्राइज 2022 जो है, ये अल्बर्ट वोला को दिया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, an anthem named Vanakkam Chennai has been released for the 44th Chess Olympiad to be held in Chennai, Tamil Nadu. Who has composed this anthem? Tamil Nadu के चेन्नई में आयोजित होने वाले चौवालीसवीं चेस ओलंपियाड के लिए वनक्कम चेन्नई नामक एंथम रिलीज किया गया है और इस एंथम को किसने कंपोज किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए आर रहमान ने इसे रिलीज किया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। चौवालीसवीं चेस ओलंपियाड इस महीने 28 जुलाई से चेन्नई के पास महाबलीपुरम के अंदर शुरू हो रहा है और इस चेस ओलंपियाड पर विश्व भर के फैंस की निगाहें रहने वाली है। अब इस ओलंपियाड के लिए एंथम जारी कर दिया गया है और एंथम का नाम क्या है? वनक्कम चेन्नई इसका नाम है, मतलब welcome to और चेन्नई इसका मतलब होता है। और इस एंथम को ए आर रहमान ने कंपोज किया और गाया है। एंथम में तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन भी नजर आ रहे हैं। संगीत वीडियो के अंदर जो निर्देशक है ये शंकर की बेटी भरतनाट्यम कलाकार के रूप में दिखाया गया है। और इस साल federation international dash H X Tamil Nadu की राजधानी चेन्नई में जो है ये चौवालीसवें नंबर के जो अंतर्राष्ट्रीय शतरंज ओलंपियाड है ये आयोजन होने वाले हैं। तमिलनाडु की हम बात करें, Tamil Nadu state government announce to observe 18 December as minority right day. जो है ये 18 दिसंबर को इन्होंने अनाउंस किया है कि ये माइनॉरिटी राइट्स डे के रूप में सेलिब्रेट करेंगे। और तमिलनाडु गवर्नमेंट ने 14 अप्रैल को जो है इक्वलिटी डे के रूप में ये मनाएगा। The seventy first senior national जो बास्केटबॉल चैंपियनशिप है ये तमिलनाडु ने जीत ली है। किसको हराकर? पंजाब को हराकर जीती थी। इंडियाज लार्जेस्ट जो फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट है ये जो है तमिलनाडु के थूथुकुडी के अंदर ये सेटअप किया गया है। The Tamil Nadu state government has launch the जो नन मधुलवन जो स्कीम है ये यहाँ पे लॉन्च की गई है। और मरीन लाइफ के कंजर्वेशन के लिए यहाँ पर मरीन इलाइट फोर्स का गठन किया गया है। जलीकट्टू जो है ये यहाँ पे ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। टेन नंबर क्वेश्चन है, Indian Army has been provided with new indigenous armoured welfare vehicle named Quick Reaction Fighting Vehicle Medium. Which company has developed these vehicles? भारतीय सेना को quick reaction fighting vehicle medium नामक नए स्वदेशी बख्तरबंद युद्ध वाहक प्रदान किए गए हैं और इन वाहनों को किस कंपनी ने विकसित किया है?
तो इसका करेक्ट आंसर होगा टाटा एडवांस सिस्टम जो लिमिटेड है, इसके द्वारा इसे विकसित किया गया है। भारतीय सेना को अत्याधुनिक स्वदेशी बख्तरबंद वाहन मिले हैं और ये जो बख्तरबंद गाड़ियां है ये टाटा कंपनी ने बनाई है। इस गाड़ी का नाम quick reaction fighting vehicle medium है और ये अन्य बख्तरबंद गाड़ियों से तुलनात्मक रूप से तेज चलती है। इसके अंदर असोल्ट राइफलों की गोलियां, बमों और बारूदी सुरंगों का असर नहीं होता और ये बख्तरबंद वाहन देश के रक्षक की सभी मौसमों और इलाकों की स्थितियों में लड़ने की क्षमता को बढ़ाएंगे और चलते समय सुरक्षा प्रदान करेंगे। पिछले चार सालों के अंदर 2018, 19, 21, 22 तक स्वदेशी रक्षा उपकरणों के उत्पादनों को प्रोत्साहित करने हेतु केंद्र के द्वारा की गई पहलों के परिणाम स्वरूप विदेशों से रक्षा क्षेत्र के लिए खरीद पर होने वाले खर्च को कुल खर्च के 46 परसेंट से घटाकर 36 परसेंट कर दिया गया है। चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने जो नए मुख्य अर्थशास्त्री है ये कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं इंद्र जो मीत गिल है ये बन गए हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, स्वास्थ्य सुरक्षा व कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने निर्माण त्वरक नामक जो कार्यक्रम है इसकी शुरुआत की है? तो ये आईआईटी कानपुर ने की है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, बड़े बड़े तंत्रिकीय रोगों से निपटने के लिए भारत के पहले मस्तिष्क स्वास्थ्य क्लिनिकों का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये किया गया है बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर। फोर नंबर क्वेश्चन है, जो कारगिल विजय दिवस है ये कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 26 जुलाई को। ए इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, पेटीएम पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड के नए सीईओ कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं Nakul Jain. Six number question है, भारत और किस देश की नौसेना के बीच समुद्री साझेदारी अभ्यास एमपीएक्स का जो आयोजन है ये हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है भारत और जापान के बीच में ये हुआ है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, Dilip Kumar in the shadow of a legend नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जो बुक है ये फैजल फारूकी के द्वारा लिखी गई है। एट नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के जो बल्लेबाज है ये कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं गुस्ताव मैक्योन बन गए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है, फ्रांस के ये प्लेयर है। 99 नंबर क्वेश्चन है, जम्मू फिल्म महोत्सव 2022 कब से शुरू होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ये शुरू होने वाला है 3 सितंबर से। 20 का करेक्ट आंसर है।
टेन नंबर क्वेश्चन है, अमर शहीद चंद्रशेखर की भव्य प्रतिमा कहाँ पर स्थापित की जाएगी? तो ये भोपाल के अंदर स्थापित की जाएगी। बीस का करेक्ट आंसर होगा। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। भूटान में भारत के अगले जो राजदूत है ये किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सुधाकर दलेला को इसके अंदर अपॉइंट किया गया है। बीस का करेक्ट आंसर होगा। और ये है आप लोगों के लिए आज का study gloss question. World food safety day कब सेलिब्रेट किया गया है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ जाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपको सेशन पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.